Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों मैं SHAHEENHASAN आपकी दोस्त आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो। दोस्तों बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं रिगार्डिंग फॉर this जो अभी हम वीडियो बनाने जा रहे हैं। वीडियो में ज़रूर आखिर तक बने रहिएगा। साथ साथ मेरे चैनल पर पहली बार आए दोस्तों तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर हिट कीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो आपको लगातार मिलते रहें और इंपॉर्टेंट अपडेट्स भी लगातार आपको मिलते रहें। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पर बात करेंगे दोस्तों, आप सभी ने देखा गुस्मिंदर सर की जो पोस्ट आई है बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि उन्होंने सुबह ही डाल दी थी वो पोस्ट। आपने काफ़ी सारे वीडियो भी देख लिए होंगे, लेकिन उसके साथ जो मैं वीडियो बना रही हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है वो टॉपिक, तो वीडियो में ज़रूर बने रहिएगा। दोस्तों जैसे कि देखा आप लोगों ने, गुस्मिंदर सर ने कहा OnPassive is not a charity. बिल्कुल भी onpassive चैरिटी नहीं है। यहाँ पर जो लोग आप लोगों को कमीशन आया है, आप लोग जब तक उसको विड्रॉ नहीं कर सकते जब तक कि आप लोग अपने अकाउंट को एक्टिवेट नहीं करेंगे। यानी कि हमें पता है ना कि हमारे नीचे अगर हमारे डायरेक्ट में जो है कुछ लोगों ने अगर अपनी आईडी को एक्टिव कर लिया है तो वो लोगों का कमीशन डेफिनेटली हमें मिलेगा, लेकिन उस कमीशन को हम जब तक नहीं विड्रॉ कर सकते जब तक कि हम अपनी आईडी को एक्टिवेट ना कर लें। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो है onpassive रियल कंपनी है, यानी कि एक रियल बिजनेस है, रियल ही कमीशंस आपको यहाँ पर मिल रहे हैं और आप रियल founders हैं, तो सब कुछ जब यहाँ पर रियल है तो दोस्तों काम भी जो है यहाँ पर एथिकल वे में होगा, कुछ भी ऐसा नहीं होगा जो कि इलीगल किया जाए। जैसे कि अभी आपने आपके डायरेक्ट में किसी ने किया तो आपके वॉलेट में उसका कमीशन फ़ौरन आ जाता है, इंस्टेंट इनफैक्ट, और उसको आपको कब निकालना है, जब आप अपनी आईडी को एक्टिवेट कर लेंगे। इसीलिए तो कहा गया है दोस्तों जितनी जल्दी आप अपनी आईडी को एक्टिवेट करेंगे उतनी ही जल्दी आपको जो है सारे कमीशन आप विड्रॉ कर सकते हैं। और उससे भी बड़ी बात दोस्तों, आप एलिजिबल हो जाएंगे हमारे जो है ट्रैफिक को लेने के लिए। यानी कि अभी आपको पता है कि कंपनी हमको ट्रैफिक देगी, तो ट्रैफिक जब ही देगी जब हमारी शॉप ओपन होगी, यानी कि जब हमारा डोर ओपन होगा तभी हमको ट्रैफिक मिलेगा। ये भी कहा गुस्मिंदर सर ने, आपने देखा होगा पोस्ट में कि उन्होंने कहा कि जैसे हम लोग अपने बोनस का वेट कर रहे हैं, किन लोगों को है कि हम लोगों ने इतना काम किया, इतनी मेहनत की है, तो हमें उसका रिवार्ड मिलना चाहिए। डेफिनेटली दोस्तों आपको उसका रिवार्ड मिलेगा, कब कैसे मिलेगा ये हमारी कंपनी डिसाइड करेगी कि किसको कितना क्या मिलने वाला है, ये आपको रियल टाइम में पता चल देगा। और कंपनी के बाद दोस्तों जितने जितने भी कस्टमर्स आ रहे हैं, यूज़र्स आ रहे हैं, तो दोस्तों वो सारे के सारे कहाँ जाएंगे, वो सारे के सारे हम लोगों को, यानी कि हम बार बार बता रहे हैं ये बात कि हम founders को मिलने वाले हैं। तो कंपनी का कहाँ खुद का कोई अकाउंट नहीं है, कोई भी उनके पास फाउंडिंग पोजीशन नहीं है कंपनी के पास, तो इसीलिए मिस्टर ऐश ने कहा है जो भी आएंगे वो सारे के सारे founders को ही मिलेंगे। एक बहुत बड़ा सिस्टम तैयार हो रहा है दोस्तों onpassive का, जो कि बिल्कुल हम हमेशा कहते हैं गो विद the flow, और गुस्मिंदर सर का कहना ही है go with the flow of the company. Company के साथ साथ चलते रहिए, बिल्कुल एंजॉय कीजिए प्रोसेस को, क्योंकि यहाँ पर सब कुछ रियल है। जो सब कुछ रियल है तो सब कुछ आपको रियल टाइम में ही मिलता चला जाएगा जैसे जैसे है। लेकिन आप खुद से अज्यूम मत कीजिए कि ये होने वाला है, इसकी टीम इतनी है तो इसको इतना बोनस आएगा, तो ये जो टीम का वर्ड है ये भी हटा दीजिए, इसके एफिलिएट्स इतने हैं तो इनको इतना मिलने वाला है, तो ये हमें अजम्पशन नहीं करना है। उन्होंने भी कहा कि बिल्कुल भी आप लोगों को इस तरह से नहीं सोचना है, जो भी सोचेगी वो सब कंपनी के ऊपर है कि किसको कितना बोनस आने वाला है। सो दोस्तों ये तो थी एक बात। अब हम बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे। दोस्तों अभी बहुत सारे लोगों ने अपना विड्रॉ लगाया है, तो विड्रॉ लगाने के लिए दोस्तों बहुत सारे लोग परेशान हैं क्योंकि कुछ लोगों ने तो लगाया विड्रॉ अपना क्रिप्टो से, तो उन लोगों का विड्रॉ अकाउंट्स में आ चुका है, सो कॉन्ग्रेचुलेशन सभी को। उसके अलावा कुछ लोगों का अकाउंट में भी विड्रॉ आया है, जैसे कि जिन लोगों ने अपने नॉर्मल अकाउंट विड्रॉ लगाया है तो उनका भी विड्रॉ अकाउंट में आ चुका है। दो चार लोगों के मैसेजेस आए हैं। लेकिन दोस्तों, यहाँ पर मैं आप लोगों को एक बात ज़रूर बताऊँगी कि बहुत सारे लोग जो कंफ्यूज हैं, यानी कि स्विफ्ट कोड लगाना है या आईएफएससी कोड लगाना है। बहुत मैटर करता है कि हम अपने उसमें क्या लगा रहे हैं। तो ये लोगों को ना बहुत सारी कन्फ्यूज़न है कि इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन है तो यहाँ पर क्या स्विफ्ट कोड ही लगेगा। ऐसा नहीं है दोस्तों, यहाँ पर हम बात करेंगे, इसमें वीडियो में आखिर तक बने रहिए। बहुत सारे लोगों का सवाल आ रहा है, मैडम इसमें क्या लगाएँ, इसमें दोनों का ऑप्शन दे रखा है, क्योंकि बीच में स्लैश दे रखा है स्विफ्ट कोड या स्लैश आईएफएससी कोड। तो स्लैश का मतलब है ये लगाइए या ये लगाइए, इन दोनों में से आपके पास एक होना चाहिए। जब आप ये लगाएंगे तभी आपका जो विड्रॉ का प्रोसेस है वो आगे के लिए प्रोसेस होगा। तो आप इनमें से कुछ भी लगा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है कि स्लैश का ऑप्शन में या स्विफ्ट कोड और आईएफएससी कोड। यूजुअली इंडिया में जब हम ट्रांसैक्शन करते हैं, आप सभी ने देखा कि हमारे पास हर जगह जो है अकाउंट नंबर मांगते हैं, आपका नाम मांगते हैं और आपके आईएफएससी कोड मांगते हैं और आपके बैंक का नाम। तो जैसे ही आप आईएफएससी कोड डालते हैं वो आपकी लोकेशन देख लेता है, आपकी ब्रांच की कहाँ पर है, और आपका जो है ट्रांजैक्शन एकदम से ईजी हो जाता है। तो इसी तरह से दोस्तों वहाँ पर भी हम अपना ट्रांजैक्शन कोड के लिए आईएफएससी कोड डाल सकते हैं और हमारे लिए अगर हमारे पास स्विफ्ट कोड अवेलेबल है तो आप वो भी डाल सकते हैं। तो स्विफ्ट कोड ज़्यादातर आपको जो आप बहुत सारे उसमें मिल जाता है, आपके अकाउंट्स के जो चेकबुक्स होती हैं कहीं कहीं लिखा होता है, लेकिन आईएफएससी कोड आपको आपकी चेकबुक पे भी मिल जाएगा, आपकी पासबुक पे भी मिल जाएगा। यूजुअली जो आप अपनी मोबाइल ऐप्स यूज़ करते हैं उसमें भी आप माई अकाउंट्स देखते हैं तो वहाँ पर भी आपकी अकाउंट की सारी डिटेल होती है, तो आप वहाँ से भी देख सकते हैं। अपनी चेकबुक को सबसे ईजी लगता है मुझे कि चेकबुक से आप देखें तो वहाँ पर आपका आईएफएससी कोड मेंशन होता है, तो वो आईएफएससी कोड आप वहाँ डाल सकते हैं। अच्छा, स्विफ्ट कोड का क्या है, स्विफ्ट कोड आपको जल्दी से नहीं मिल पाता क्योंकि कई बार आपको ब्रांच जाना पड़ता है कि हमारी ब्रांच का स्विफ्ट कोड क्या है। लेकिन कई बार जैसे एसबीआई बैंक है तो जो उसकी पासबुक है उसमें वो स्विफ्ट कोड लिखा हुआ होता है, तो आप मतलब जिस तरह का जो भी आपका बैंक है आप वहाँ से देख सकते हैं। लेकिन अगर सभी के पास मुझे लगता है आईएफएससी कोड होता है तो आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। बोथ are good, आपके पास जो अवेलेबल है आप वो डालिए। सिंपली आप जब अपना प्रोसेस स्टार्ट करेंगे विड्रॉ का, विड्रॉ लगाने के लिए, तो फिर आपके पास वहाँ पर सारी अकाउंट डिटेल्स डालनी है आपको। जैसे ही आप विड्रॉ पे क्लिक करेंगे सारी अकाउंट डिटेल डालेंगे, name, phone number, this and that, account number, bank name. उसके बाद जैसे ही ऑप्शन आएगा स्विफ्ट कोड और स्लैश होगा वहाँ पर और उसके साथ होगा आईएफएससी कोड। तो दोस्तों आपको वहाँ पर अगर आपके पास आईएफएससी कोड अवेलेबल है तो आप वही डाल दीजिए, आपका ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाएगा। तो इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है, कोई मतलब ये नहीं है कि मेरा ट्रांजैक्शन रुक जाएगा या मेरा ट्रांजैक्शन नहीं आएगा। लेकिन हाँ दोस्तों, आपका ट्रांजैक्शन बिल्कुल ईजीली हो जाएगा। आप उसको सबमिट कर दीजिए अपनी डिटेल्स को और आपको विद इन, यानी कि आपको जो बैलेंस आपके अकाउंट में मिलने वाला है वो within ten to fifteen days, जैसे कि मिस्टर ऐश ने कहा वर्किंग विद वर्किंग डेज होने चाहिए, जैसे कि सैटरडे संडे पे बहुत सारे बैंक्स बंद होते हैं, या फिर बीच में अभी जैसे ये रक्षाबंधन पड़ गया, काफ़ी सारी छुट्टियां आ गई थी, तो लोगों का ट्रांसैक्शन जो विड्रॉ है थोड़ा लेट आया। लेकिन उसके अलावा जो मिस्टर ऐश का कहना है तो कुछ लोगों का क्रिप्टो से लगा है तो उनका ट्वेंटी डेज़ में आया। तो I think मैं समझती हूँ कि फिफ्टीन टू ट्वेंटी डेज़ में हमारा जो अकाउंट में बैलेंस है वो हमारे क्रेडिट हो जाएगा, तो हमें उसका वेट करना है। और उसके अलावा बिल्कुल भी पैनिक नहीं होना है। हम लोग आप लोगों के लिए बैठे हैं, सीनियर लीडर्स बैठे हैं हम लोगों को गाइड करने के लिए। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही। Thank you so much, bye bye, take care. लेकिन इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों का ये सवाल है कि स्विफ्ट कोड डालें या आईएफएससी कोड डालें। तो I think मैं समझती हूँ यहाँ पर मैंने इस चीज़ को क्लियर कर दिया है। Thank you so much.